भारत और इंग्लेंड के बीच साउथ हैंटन में चौथा टेस मैच है इस टेस मैच के तीसरे दिन बहुत कुछ हुआ भारती टीम दिन भर भी अंग्रेज बले बाजू को आउट नहीं कर पाई हलांकि रन भी जादा नहीं बने लेकिन एक मौका ऐसा आया जब भारती विकेट कीपर रिशब पंध की वजए से पूरी बेज़ती हो गई पूरी टीम की असल में ये सब कुछ हुआ सड़ सट में ओवर की पहली बॉल पर जब रवी चंदन रश्विन बॉलिंग कर रहे थे और स्ट्राइक पर थे अंग्रेज बले बाज जोस बटलर अश्विन की बॉल पर बटलर चूके और रिशब पंध ने बॉल को पकड़ लिया विकेट कीपर रिशब पंध ने जबर्दस अपील की साथी स्लिप में खड़े रहाने भी अपील करने लगे लेकिन गैंद बाज रवी चंदेन रश्विन ने कोई अपील नहीं की मगर रिशब पंध पूरी तरह से कॉन्फिजेंट थे कि बॉल ने बले का बाहरी किनारा लिया है और बटलर कैच आउट है हलांकि विराट खोली भी शोर नहीं थे लेकिन रिशब पंध की जिद देखकर विराट ने अधूरे मन से रिवीव ले लिया अब तीसरे अंपायर ने देखा तो बॉल ने बले का बाहरी किनारा नहीं लिया था यानि बले बाज नॉट आउट था और अब भारत का एक रिवीव लॉस्ट हो गया अब जैसे ही रिवीव लॉस्ट रुआ तो कपतान विराट गोली जला उटे और कुछ इस अंदाज में दिखे जैसे कह रहे हूँ मैंने मना किया था वहीं इंग्लेंड के तरप से नॉन स्ट्रैकर एंड पर खड़े बेन स्टोक्स भी एक गंदी सी मुस्कान देती वे नजर आए जो रिशब पंद का मजाग उड़ा रही थी अश्रिण के साथ साथ नॉन स्ट्रैकर एंड पर खड़े बेन स्टोक्स को भी साब साब दिख गया था कि बले बाज नॉट आउट है लेकिन रिशब की जित के आगे विराट खोली ने रिवी लिया और फिर उसे गमा भी दिया वैसे रिशब पंद को DRS को लेकर अपने गुरू महंदर सिंग धोनी से काफी कुछ टिप्स लेने की जरूत है तब यो इसमें पारंगत हो पाएंगे और उमीद है कि जल्दी रिशब पंद दियारस को लेकर अच्छे फैसले ले पाएंगे फ्लेम मीडिय रिपोर्ट